नमस्कार, आज हम आपको बताएंगे कि CRO या DSO में वेव शेप का Triggering control कैसे करते हैं।
अब हम ट्रिगरिंग पर आते हैं। मान लीजिए ये वेव शेप है, जो वेव शेप यहाँ नज़र आ रहा है। अब ट्रिगरिंग का मतलब होता है कि हम किस पॉइंट पे वेव शेप स्टार्ट करना चाहते हैं। हम पॉइंट वन पे स्टार्ट कर सकते हैं, टू पर कर सकते हैं या थ्री से कर सकते हैं। या वन पे करेंगे तो यहाँ से स्टार्ट होगा, टू पे करना होगा तो ऐसा आएगा, तो स्टार्टिंग पॉइंट चेंज होगा, वेव शेप वही रहेगा। यहाँ से भी कर सकते हैं हम। तो स्टार्टिंग पॉइंट शिफ्ट करने को ट्रिगरिंग कहते हैं। क्या होता है कि अगर हम ट्रिगरिंग नहीं करें तो क्या होगा, कभी ये यहाँ से शुरू होगा, कभी यहाँ से शुरू होगा, कभी यहाँ से शुरू होगा, तो आपको कभी वेव शेप ऐसा मिलेगा, अगले में यहाँ से आएगा, तीसरी बार ऐसा आएगा, तो ये स्टेबल नहीं होगा। जैसे मैं दिखाता हूँ आपको, मैं ट्रिगरिंग हटा देता हूँ इसकी। ये देखिए, ट्रिगरिंग हमने हटा दी, ट्रिगरिंग हमने इस लाइन से बाहर कर दी, तो ये वेव शेप आ रहा है। ये स्टेबल नहीं है, तो इसको रोकने के लिए हमें करना पड़ता है। तो ये जो लाइन आप देख रहे हैं, ये जो ये लाइन है ना, ये देखिए, ये ट्रिगरिंग लेवल बोलते हैं इसको। ये पॉइंट हमेशा स्टार्टिंग पॉइंट, ये लाइन अगर आपको वन पे करना है तो लाइन यहाँ रखनी होगी, दो पे ये, तीन पे ये। तो ये जो है यहाँ से यहाँ तक ट्रिगरिंग वोल्टेज है, इसको हम चेंज करते हैं। ये देखिए, तो आपको ये ट्रिगरिंग लेवल है ना, ये डॉटेड लाइन, ये शिफ्ट, लेकिन ये लाइन हमेशा यहाँ से आ रही है। ये देखिए, अभी यहाँ पे हमने यहाँ पे पॉइंट वन था करीब करीब, अब ऊपर कर दिया तो पॉइंट टू हो गया। देखिए ये यहाँ से शुरू हो गया, पहले ऐसा आ रहा था, पहले ऐसा आ रहा था, यहाँ करने के लिए हमने इसको ऊपर शिफ्ट कर दिया, देखिए ऐसा आने लगा है। अब हम यहाँ चले जाएंगे ऐसा पाने के लिए। तो इसको, ये है Triggering control, ये नाम मैं घुमा रहा हूँ तो देखिए ऊपर जा रहे हैं। ये देखिए, ये लाइन ऊपर गई, ये देखिए अब ये वैसा आ रहा है जैसा पॉइंट थ्री पे कर रहा थे।
तो स्टार्टिंग पॉइंट चेंज हो रहा है ना, देखो यहाँ पे आ रहा है, दो के लिए हमें यहाँ लाना है और तीन के लिए यहाँ लाना है। तो ये लेवल हम चेंज कर, हम यहाँ से हमें शुरू करना है, यहाँ से शुरू करना है, यहाँ से शुरू करना है। अब ट्रिगरिंग लेवल में बहुत सी सेटिंग होती है, हर स्कोप में अलग अलग होती है। एक सेटिंग ये होती है कि आप चैनल दो को ट्रिगर कर सकते हैं या चैनल वन को ट्रिगर कर सकते हैं, स्टेबल दोनों में आएगा। यहाँ हमने इसको बोलते हैं सोर्स। ट्रिगरिंग सोर्स क्या है, चैनल दो है या चैनल एक है। तो हमने यहाँ पर चैनल दो सेलेक्ट कर रखा है। इसको हम चैनल वन करके देखते हैं। देखिए ये चैनल वन कर दिया हमने सिलेक्शन। अभी हमारा लेवल यहाँ था, अब हमें इसको शिफ्ट करना पड़ेगा। ये देखिए रेड लाइन आ रही है ना, अब ये चैनल वन पे जब ये यहाँ आ जाएगा तो ट्रिगर होगा। ये देखिए स्टेबल हो गया। पहले येलो लाइन आ रही थी, हम चैनल दो को ट्रिगर कर रहे थे, अब हम चैनल एक को कर रहे हैं। अगर ये ट्रिगर लेवल इस वेव शेप से बाहर हो गया तो ये अनस्टेबल हो जाता है। तो जो ट्रिगरिंग लेवल है इसकी रेंज में होना है, ना ऊपर होना है ना यहाँ होना है। अब एक सेटिंग होती है डीसी और एसी ट्रिगरिंग। एसी करेंगे हम तो खाली इसके अंदर चेंज होगा, डीसी करेंगे तो पूरा चेंज होगा। फिर एक तीसरी ट्रिगरिंग होती है लाइन ट्रिगरिंग, उसमें जो लाइन फ्रिक्वेंसी होती है उससे ट्रिगर होता है। वो तब काम देता है जब आपका जो सर्किट है वो लाइन से कनेक्टेड हो और ये वेव शेप की फ्रिक्वेंसी लाइन फ्रिक्वेंसी के बराबर हो या, या उससे सिंक्रोनाइज हो, नहीं तो स्टेबल नहीं होगा। अब ट्रिगर हम एक वेव शेप को करते हैं, स्टेबिलिटी दोनों में आती है क्योंकि दोनों सिंक्रोनाइज हैं। सिंक्रोनाइज का मतलब होता है कि उनका बेसिक फ्रिक्वेंसी सेम है, एक ही सोर्स है। जैसे यहाँ पर हमने सर्किट जो बना रखा है ट्रिपल फाइव से, उसका फ्रिक्वेंसी वही आर और सी डिसाइड कर रहे हैं, वहीं से शुरू होता है वो। अब उसके अलावा ये जो हमने बताया ये इंटरनल ट्रिगरिंग है, मतलब इसके अंदर जो टाइम है या वेव शेप है ये या ये, इसका रेफरेंस लेके ट्रिगर करते हैं। एक होता है एक्सटर्नल ट्रिगरिंग जो कि ये है, ये भी इनपुट है।
ये एक्सटर्नल Triggering है। तो जब हम यहाँ पे लगा देंगे कोई इनपुट तो वो इसको ट्रिगर करेगा। अगर ये दोनों इस सिग्नल से सिंक्रोनाइज हैं तो आपको स्टेबल मिलेंगे, नहीं तो नहीं मिलेंगे। कभी-कभी क्या होता है कि ये वेव शेप कॉम्प्लेक्स होते हैं, यहाँ पे बहुत ऐसे सिग्नल आते हैं हमारे सर्किट की वजह से, तो एक हम बेसिक रेफरेंस ले लेते हैं, वो यहाँ लगा देते हैं तो वेव शेप हमें स्टेबल मिलता है। उसके बाद इसको हम राइज टाइम में कर रहे थे, फॉल टाइम में भी कर सकते हैं, पल्स से ट्रिगर कर सकते हैं। स्कोप स्कोप पर डिपेंड करता है कि Triggering कितने पॉइंट पे हो सकती है और किस तरह से हो सकती है।
अब Triggering control के बारे में डिस्कशन को यहीं समाप्त करते हैं।